हेलो स्टूडेंट्स, तो इस चैप्टर में हम लोग Transportation और excretion टर्म को अध्ययन करेंगे। ठीक है, आप सभी का welcome है हमारे चैनल में। और ये चैप्टर सिक्स हम लोग का बायोलॉजी चल रहा है। ठीक है, और आज हम लोग मेनली अध्ययन करने वाले हैं Transportation के कॉन्सेप्ट को, और अंत में एक छोटा सा टॉपिक हम लोगों को आए, हम लोग के पास आएगा excretion. ठीक है, तो बच्चों Transportation को हम लोग हिंदी में वहन कहते हैं। ठीक है, तो मेनली हमें इस चैप्टर में मानव में वहन कैसे होता है, ठीक है, ये चीज़ अध्ययन करना है। तो आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा है कि वहन क्या होता है। तो बच्चों हमारे शरीर में भोजन से प्राप्त पोषक तत्वों, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि सारे पदार्थ रुधिर द्वारा वह, रुधिर के द्वारा जो है वहन किया जाता है, अर्थात सभी अंगों में पहुंचाया जाता है। इसके लिए हमारे पूरे शरीर में रुधिर नलियों का एक परिपथ होता है तथा हमारा हृदय एक पंप की तरह कार्य करता है जो रुधिर को इन नलियों के द्वारा सारे जगहों में अर्थात सभी ऊतकों तक भेजता है। और खून के द्वारा सभी आवश्यक सामग्री पूरे शरीर में भेजना तथा वर्ज्य पदार्थ को बाहर निकालने में सहयोग करना ही वहन कहलाता है। ठीक है, समझे? फाइनली वहन को हम कैसे परिभाषित करेंगे? तो खून के द्वारा सभी आवश्यक सामग्रियों को पूरे शरीर में भेजना तथा वर्ज्य पदार्थों को बाहर निकालने में सहयोग करना ही क्या कहलाता है? वहन कहलाता है। ठीक है, या Transportation इंग्लिश में हम इसे कहते हैं। तो बच्चों नलिकाएं, रुधिर वाहिकाएं, ब्लड वेसल्स, इस वहन को समझने के लिए हम लोग बहुत सारे अभी टर्मिनोलॉजी पे पहले डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रुधिर वाहिकाएं, जिसे आप ब्लड वेसल्स भी कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों हमारे शरीर में दो तरह की रुधिर वाहिकाएं होती है। रुधिर वाहिकाएं अर्थात वे नलिकाएं जो रुधिर का वहन करती है। ठीक है, रुधिर कहने का मतलब खून, ब्लड का वहन करती है, अर्थात रुधिर को पूरे शरीर में प्रवाहित, प्रवाहित करती है। ठीक है, ये किसके द्वारा होता है? तो रुधिर वाहिकाएं के द्वारा यह क्रिया संपन्न होती है। रुधिर वाहिकाओं के जो प्रकार होते हैं, दो प्रकार होते हैं, एक वेन होते हैं, दूसरा आर्टरीज। वेन को बच्चों इंग्लिश में महाशिरा कहते हैं और आर्टरीज को हिंदी में धमनी कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों वेन को सबसे पहले समझते हैं। तो रुधिर वाहिका ब्लड वेसल्स जो पूरे शरीर से बी ऑक्सीजनित, ठीक है, इसे डी, यहाँ पर डी ऑक्सीजनित होगा, डीऑक्सीनेटेड को हम लोग बी ऑक्सीजनित कह रहे हैं हिंदी में। तो डीऑक्सीनेटेड ब्लड को हृदय तक ले जाती है और महाशिरा, यही जो है का महाशिरा कहलाती है। ठीक है, शिराएं विभिन्न अंगों से रुधिर एकत्र करके वापस हृदय में लाती है। उनमें मोटी भित्ति की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इसमें कम दाब होता है और शिराओं में रुधिर को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए वाल्व भी होते हैं। ठीक है, तो बच्चों वेन का कार्य समझ में आया।
तो आ, हमने देखा कि रुधिर वाहिका ब्लड वेसल्स जो पूरे शरीर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बच्चों बोलते हैं वो ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ है, ठीक है ना। जब सेलुलर रिस्पायरेशन होता है तो सेलुलर रिस्पायरेशन होने के दौरान जो ब्लड्स होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेके मूव करते हैं, तो वैसे ब्लड को हम लोग डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, ठीक है। तो ब्लड वेसल जो पूरे शरीर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हृदय तक लाती है, इसे बच्चों हम महाशिरा या वेन कहते हैं, ठीक है। और शिराएँ विभिन्न अंगों से रुधिर एकत्र करके वापस हृदय में लाती है और उनमें मोटी भित्ति की आवश्यकता भी होती नहीं है। क्यों? यहाँ पे दाब का बहुत कम होता है, ठीक है। जब वापस ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में पहुँचेगी तो वहाँ पे दाब ज़्यादा बनता है, लेकिन ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हृदय में लाने तक की जो प्रक्रिया है, ठीक है, वेन के द्वारा, तो यहाँ पे चूँकि दाब कम होता है, अतः शिराओं में रुधिर को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए जो वाल्व भी होते हैं इसके ज़रिए आसानी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है हार्ट तक पहुंच पाता है, ठीक है। वेन का कार्य हमने समझा। इसके बाद हमने हमें धमनी का कार्य को समझना है। तो वे रुधिर वाहिकाएं जो हृदय से ऑक्सीकृत या ऑक्सीजन से युक्त, जिसे आप ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, को पूरे शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाती है, ठीक है, जिसे हम धमनी कहते हैं। तो धमनी का कार्य हुआ ऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर के पूरे भागों तक पहुंचाना, विभिन्न अंगों तक पहुंचाना। और हमने जो देखा आर्टरीज में, महाशिरा में जो हमने देखा, इसमें देखा कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे शरीर से वापस हार्ट तक लाने का काम वेन का होता है, ठीक है ना, जिसे हम हिंदी में महाशिरा कहते हैं, ओके। तो ये दोनों में डिफरेंस बराबर हमसे पूछा जाता है कि धमनी और महाशिरा में अंतर को समझाए। जो किसी अंग या ऊतक द्वारा पहुंचकर धमनी उत्तरोत्तर छोटी छोटी वाहिकाओं में विभाजित हो जाती है ताकि सभी कोशिकाओं को ऑक्सीकृत रुधिर मिल सके। और सबसे छोटी वाहिकाओं की भित्ति एक कोशिकीय मोटी भी होती है और रुधिर और आसपास की कोशिकाओं में मध्य पदार्थों का विनिमय इसी पतली भित्ति के द्वारा होता है। कोशिकाएं तब आपस में मिलकर शिराएं बनाती है तथा रुधिर को अंग तथा ऊतक से दूर पुनः ऑक्सीकृत होने के लिए हृदय में पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पे समझेंगे कि आ, सबसे छोटी वाहिकाओं की भित्ति कोशिकीय मोटी होती है और रुधिर और आसपास की कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का विनिमय, ठीक है, इस भित्ति के द्वारा होता है। और यहाँ पे विनिमय जो है, हम लोग यहाँ पे भित्ति को समझेंगे कि छोटी वाहिकाओं की जो भित्ति है वो काफ़ी कोशिकीय मोटी होती है और रुधिर आसपास की कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का जो विनिमय इस मोटी भित्ति के द्वारा होता है, ठीक है। और कोशिकाएं जब आपस में मिलकर शिराएं बनाती है तथा रुधिर को अंग या ऊतक से दूर पुनः ऑक्सीकृत होने के लिए हृदय में पहुंचाया पहुंचाया जाता है। और इस तरह से ये कार्य को करने के लिए मैं आपको बताऊं, इस कार्य को करने के लिए जो है हार्ट के फंक्शन को समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आज हम लोग अध्ययन करते हैं सबसे पहले हार्ट के विषय में। तो हार्ट क्या है बच्चों? हार्ट जो है हमारा पंप हृदय। तो हमारा हृदय एक पेशी अंग है जो मुट्ठी के आकार का होता है और चूँकि खून ऑक्सीकृत अर्थात ऑक्सीजन से युक्त तथा कार्बन डाइऑक्साइड युक्त दोनों का ही वहन करता है, अतः दोनों तरह के खून को आपस में मिलने से रोकने के लिए भी हमारा हृदय कई कोष्ठों में बटा होता है। ठीक है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं ये दो तरफ से है, इसको हम लोग बोलते हैं लेफ्ट पार्ट बोलते हैं और ये जो है आपका राइट पार्ट कहलाता है। ठीक है ना, ये हमारा बायां जो हार्ट का बायां भाग है और ये जो है हार्ट का दायां भाग है। ठीक है ना, इस रास्ते से बच्चों ऑक्सीकृत जो ब्लड है, ऑक्सीनेटेड ब्लड, ये अंदर आती है और यहाँ पे जैसे ही अंदर आती है तो यहाँ पे ब्लड के ज़्यादा आने की वजह से प्रेशर बनता है और ये प्रेशर ज़्यादा होता है तो ये पार्ट जो है खुलता है, जिससे फिर ब्लड अंदर की ओर आती है और फिर ये शरीर के सभी भागों तक पहुंचती है और वहाँ से फिर जो है ब्लड और ग्लूकोज से अभिक्रिया करके, ठीक है, वापस फिर शरीर के निचले पूरे शरीर के अलग-अलग भागों से, जैसे यहाँ से देखिए शरीर के ऊपरी भागों से ब्लड पहुँच रहा है और यहाँ से आप देखिए शरीर के निचले भागों से ये डीऑक्सीनेटेड ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड जिस ब्लड में मिला होता है वो फिर यहाँ पर पहुँचता है। फिर यहाँ पे ब्लड के ज़्यादा आने पर प्रेशर बनता है, ये वाल्व खुलता है, फिर ये दायां निलय में पहुँचता है और फिर यहाँ से फिर से फुफ्फुस धमनियाँ के द्वारा जो है ये फेफड़े तक पहुँचता है और फिर यहाँ पे गैसों का एक्सचेंज होता है और ये प्रक्रिया जो है बराबर चलते रहती है। ठीक है, तो इसी प्रक्रिया को बच्चों समझने के लिए हम लोग मानव हृदय का जो ये जितने भी पार्ट हैं सभी को एक एक करके अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हृदय के भाग, तो मनुष्य का हृदय मुख्यतः दो भागों में बटा होता है, दायां भाग और बायां भाग। दायां भाग को बच्चों हम लोग राइट पार्ट, बायां भाग को लेफ्ट पार्ट कहते हैं और पुनः ये दोनों भाग, दायां भाग था बायां भाग, दो दो भागों में बटा होता है। इस तरह देखा जाए तो हमारा हृदय जो है चार भागों में, कहने का मतलब चार प्रकोष्ठों में विभक्त होता है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग एक एक करके फंक्शन को अध्ययन करते हैं। पहला है दायां अलिंद, जिसको हम लोग राइट एट्रियम कहते हैं। अभी मैंने आपको एग्जाम बताया था पिक्चर में इसके बारे में। तो हृदय के दाएं भाग के ऊपरी प्रकोष्ठ को दायां अलिंद कहा जाता है और इस भाग में पूरे शरीर से बी ऑक्सीनित रुधिर अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड युक्त, युक्त ब्लड महाशिरा के द्वारा लाया जाता है। इसके बाद दायां निलय, जिसको राइट वेंट्रिकल कहते हैं, तो हृदय के दाएं भाग के निचले प्रकोष्ठ को दायां निलय कहा जाता है। दायां अलिंद से बीऑक्सीकृत रुधिर दायां अलिंद से दायां निलय में भेजा जाता है और दाएं निलय से बीऑक्सीजनित रुधिर को ऑक्सीकृत करने के लिए फेफड़ों में भेजा जाता है। ठीक है, इसका मतलब जो पहले प्रक्रिया होगी ठीक है, वो यहाँ पर होगी। सबसे पहले देखिए कि जितने भी शरीर से, नीच, शरीर के निचले भागों से जो ब्लड है वो आप डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है ना, वो इस रास्ते से यहाँ पर पहुँचेगी, ऊपर से भी यहाँ पहुँचेगी। देखिए ये दायां अलिंद है, ठीक है, और ये जो पार्ट है ये पूरा आपका दायां अलिंद है, नीचे और ऊपर दोनों तरफ से महाशिरा के शरीर के ऊपरी भाग से महाशिरा, कहने मतलब इस रास्ते से होके ब्लड आ रही है। यहाँ पे भी ब्लड ज़्यादा आने की वजह से प्रेशर बनना है और इस प्रेशर बनने की वजह से ये वाल्व खुलता है और यहाँ पे ब्लड जो है दायां निलय में पहुँचती है। इसके बाद वापस जो है यहाँ पर फिर से ब्लड का प्रेशर हाई होता है, ये पार्ट खुलता है और फिर फुफ्फुस धमनिया के होते जो है ब्लड कहाँ पहुँचती है, फेफड़ों में पहुँचती है। वहाँ पे फिर गैसों का आदान प्रदान होता है, एक्सचेंज होता है, फिर ऑक्सीजन को ब्लड लेके फिर फुफ्फुस शिराएँ के माध्यम से जो है ब्लड ये बायां अलिंद में पहुंचती है, ठीक है। और फिर यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा बनता है ब्लड के आने से, फिर वो ब्लड आगे बायां निलय में पहुँचती है, ठीक है। तो इसी चीज़ को मैं अभी बता रहा हूँ, दायां निलय और दायां आलिंद और दायां निलय। इसके बाद आइए बायां आलिंद, जिसको लेफ्ट एट्रियम कहते हैं। तो हृदय के बाईं भाग में ऊपरी प्रकोष्ठ को बायां आलिंद कहा जाता है। फेफड़ों से ऑक्सीजनीकृत रुधिर हृदय के इस भाग में बायां आलिंद में आता है, ठीक है। फिर बायां निलय, तो हृदय के बाएं भाग का निचला प्रकोष्ठ बायां निलय कहलाता है और बायां आलिंद से ऑक्सीजनीकृत रुधिर बायां निलय में आता है तथा यहाँ से महाधमनी के द्वारा ऑक्सीजनीकृत रुधिर पूरी शरीर के विभिन्न भागों तक भेजा जाता है। तो मैंने जो वहाँ पे बताया पिक्चर में, उसी के विषय में यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। आप उस पिक्चर को देखते हुए एक बार पढ़ेंगे तो आपको ये जो मैंने बताया अभी सेम वही पॉइंट्स यहाँ पर आपको मिल रहा है, ठीक है। तो हृदय के प्रकोष्ठों को नाम याद रखने का ट्रिक भी होता है बच्चों। जैसे बाएं भाग तथा दाएं भाग को प्रकोष्ठ में दो दो भागों में बांटा जाता है। ऊपर वाला प्रकोष्ठ अंग्रेजी के अक्षर ए की आकृति बनाता है तथा ऊपर वाले प्रकोष्ठ का नाम आलिंद या एट्रियम कहते हैं। यहाँ ए से आलिंद या एट्रियम याद रखना है। और हृदय के नीचे वाला प्रत्येक को प्रकोष्ठ अंग्रेजी के अक्षर भी के द्वारा चूँकि भी के जैसा आकृति बनाता है, अतः इसका नाम हम लोग वेंट्रिकल कहते हैं, जो भी से शुरू होता है, अर्थात भी से वेंट्रिकल। या तो ये याद रखने का एक ट्रिक है, आप इसे चाहो तो ऐसा याद रख सकते हो। अतः हृदय के बाएं भाग के ऊपर वाले प्रकोष्ठ का नाम बायां आलिंद तथा लेफ्ट एट्रियम और नीचे वाले प्रकोष्ठ का नाम लेफ्ट वेंट्रिकल रखा जाता है। इस तरह से हम याद रख सकते हैं। तो उसी तरह हृदय के दाएं भाग के ऊपर वाले प्रकोष्ठ का नाम दायां आलिंद या राइट एट्रियम और नीचे वाला प्रकोष्ठ का नाम राइट वेंट्रिकल हम याद रख सकते हैं।
अब हृदय के कार्य करने के चरण, तो बच्चों ऑक्सीजनेटेड ब्लड बायां आलिंद में आता है और इस ब्लड को एकत्रित करते समय दायां आलिंद शिथिल रहता है और जब अगला चैम्बर बायां निलय में फैलता है तो यह संकुचित हो जाता है और इससे ब्लड बायां निलय में स्थानांतरित हो जाता है और अपनी बारी पर जब पेशियाँ बायां निलय संकुचित करती है तब ब्लड महाशिरा के द्वारा शरीर में पंप हो जाता है। ठीक है, देखिए आप ये पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, मानव का जो हृदय है, है उसमें ब्लड का परिसंचरण कुछ इसी प्रकार से होता है। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं किस तरह से सिकुड़ रहा है, किस तरह से फैल रहा है, ये ब्लड प्रेशर की वजह से ऐसा हमें देखने को मिलता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग समझते हैं सर्कुलेशन का मतलब। तो बच्चों ऊपर वाला दायां कोष्ठ, दायां आलिंद जब राइट एट्रियम जब फैलता है तो शरीर के बी ऑक्सीजनिक ब्लड इसमें आ जाता है और जैसे ही दायां आलिंद संकुचित होता है नीचे वाला संगत कोष्ठ दायां निलय में फैल जाता है और यह ब्लड को दाएं निलय में स्थानांतरित कर देता है। और जो ब्लड को ऑक्सीकरण हेतु अपनी बारी पर फेफड़े में पंप करता है, फेफड़ा ब्लड को ऑक्सीकृत कर पुनः बाएं आलिंद में भेजता है तथा जहां से ब्लड बाएं निलय में आकर पुनः शरीर में चला जाता है। और यह प्रक्रिया बच्चों जीवन प्रयत्न चलती रहती है। ठीक है, अलिंद तथा निलय के बीच में वाल्व लगा होता है जो ब्लड को उल्टी दिशा में प्रवाह करने से भी रोकता है। अलिंद की अपेक्षा निलय की भित्ति मोटी होती है क्योंकि निलय को पूरे शरीर में ब्लड को भेजना होता है। अब दूसरे जंतु में हृदय का कार्य तथा तापमान का नियंत्रण। तो जो मनुष्य था अन्य स्तनधारी एक गर्म रुधिर वाला प्राणी है, अर्थात मनुष्य का रुधिर मौसम के अनुसार गर्म या ठंडा नहीं होता, बल्कि मनुष्य को दूसरी युक्तियों द्वारा, ठीक है, जैसे जाड़े के मौसम में गर्म कपड़े पहनकर अपने ब्लड तथा शरीर के तापमान को नियंत्रित करना पड़ता है तथा दूसरे स्तनधारी जीव जैसे भालू को ठंड से बचने के लिए शरीर पे रोए की मोटी परत भी होती है। ठीक है, तो ये नेचर का बनावट है। जैसे हम लोग जो हैं अलग अलग मौसम के अनुसार अपने शरीर पर, ठीक है ना, कपड़े बदलते रहते हैं और मौसम के अनुकूल अपने शरीर के टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं, बैलेंस रखते हैं। तो ऐसे प्राणियों का हृदय से दो भागों में बटा होता है, जो कि जो कि बी ऑक्सीजनित तथा ऑक्सीजनित ब्लड को आपस में मिलने से रोकता है। यह बनावट उनके शरीर को आवश्यक उच्च ऊर्जा बनाए रखने में भी सहायक होता है। परंतु कई जंतु ऐसे हैं जिनके शरीर का तापमान तापमान मौसम तथा पर्यावरण के तापमान पर निर्भर होता है। वैसे जंतु को कोल्ड ब्लडेड एनिमल भी कहा जाता है। जैसे कि जल स्थल पर जल स्थलचर या बहुत से सरीसृप रेप्टाइल जैसे प्राणियों का हृदय तीन कोष्टकों में बटा होता है। इनका हृदय ऑक्सीजनित और तथा बीऑक्सीजनित ब्लड को कुछ सीमा तक मिलने से आ, मिलना भी सहन कर लेते हैं। ठीक है, मछली जैसे जंतुओं के हृदय में केवल दो कोष्ठक होते हैं। इनके हृदय से ब्लड सीधा क्लोम में भेजा जाता है, जहां वह ऑक्सीजनित होकर सीधा शरीर में भेज दिया जाता है। और इस तरह मछलियों के शरीर में एक चक्र में केवल एक बार ही ब्लड हृदय में जाता है। अन्य कशेरुकी जैसे मनुष्य, मेढक, घोड़ा, कुत्ता, हाथी आदि में प्रत्येक चक्र में ब्लड दो बार हृदय में जाता है, अतः इसे हम डबल सर्कुलेशन या दोहरा परिसंचरण कहते हैं। अब है बच्चों प्लेटलेट्स द्वारा अनुरक्षण, ठीक है। तो ब्लड में प्लेटलेट्स कोशिकाएं होती है, ये प्लेटलेट्स कोशिकाएं ब्लड के साथ पूरे शरीर में दौड़ती है और किसी भी स्थान पर ब्लड को किसी भी कारण से रिसने से रोकती है। जैसा कि घायल होने पर या कटने आदि पर ये प्लेटलेट्स कोशिकाएं रक्त स्राव के स्थान पर ब्लड का थक्का बनाकर मार्ग अवरुद्ध कर देती है, जिससे ब्लड का रक्त स्राव रुक भी जाता है। और यदि तंत्र से ब्लड की हानि होने लगती है तो अतिरिक्त रक्त स्राव से ब्लड के दाब में कमी आ जाएगी, जिससे पंपिंग प्रणाली के दक्षता में भी कमी आ जाएगी और ये हमारे लिए जानलेवा साबित हो सकता है, ठीक है। इस यह एक बीमारी, जैसे एक बीमारी होता है डेंगू, जो विशेष प्रकार के मच्छर जिसका नाम एडिज एजिप्टी होता है के काटने से होता है। इस बीमारी में प्लेटलेट्स की मात्रा घटने लगती है और समय पर प्लेटलेट्स का अनुरक्षण नहीं होने पर इस बीमारी से जान चली जाती है, ठीक है ना। और काफ़ी संख्या में लोग जो है इस बीमारी से मर भी जाते हैं। अतः प्लेटलेट्स हमारे ब्लड को दुर्घटना या किसी विशेष अनचाहे कारण की स्थिति में रिसने से रोकता है तथा ब्लड का अनुरक्षण भी करता है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों पादपों में परिवहन। तो बच्चों जंतुओं की तरह पादपों को भी विभिन्न पोषक तत्वों को सब, तत्वों को सभी जगहों पर पहुंचाने की आवश्यकता होती है। पेड़ या पौधे के पूरे भाग को जल तथा अन्य खनिज मिट्टी से प्राप्त होता है, जिसे जड़ के द्वारा अवशोषित कर विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है। वहीं दूसरी ओर पेड़ तथा पौधों के द्वारा पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा भोजन बनाया जाता है, जिससे पत्तियों से पौधों के विभिन्न भागों तक भी पहुंचाया जाता है, ठीक है। इस तरह से पादपों में परिवहन की प्रक्रिया संपन्न होती है, ठीक है। और पादपों में परिवहन के लिए दो तरह के टिश्यू भी होते हैं, एक जाइलम होते हैं तथा दूसरा फ्लोएम। ये दोनों टिश्यू मिलकर पादपों में विभिन्न पदार्थों को जड़ से विभिन्न भागों तक तथा पत्तियों से, जहाँ पर पादपों द्वारा भोजन तैयार किया जाता है, से पोषक तत्वों को विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। अर्थात ये प्रक्रिया जो है परिवहन कहलाता है। पौधों में जल का परिवहन कैसे होता है? तो पौधों में जल का परिवहन बच्चों एक विशेष प्रकार के टिश्यू जिसे जाइलम कहते हैं, किस इसके द्वारा होता है। जाइलम टिश्यू नलिकाओं के आकार का होता है तथा इसका एक जाल पूरे पेड़ में फैला होता है। जाइलम टिश्यू पौधों में जल का परिवहन करते हैं और पौधे जड़ के द्वारा मिट्टी से जल को अवशोषित करते हैं। इस जल में पौधे के विकास के लिए अन्य आवश्यक खनिज तथा लवण भी विलय के रूप में उपस्थित होते हैं। जड़ों के द्वारा अवशोषित जल तथा उसमें घुले हुए अन्य आवश्यक खनिज तथा लवण जाइलम टिश्यू के द्वारा पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचते हैं। ठीक है, जाइलम का मतलब जौ, देखिए यहाँ से जौ, जल, जल को ये ट्रांसपोर्ट करता है। ठीक है, पौधों से विभिन्न रात, विशेषकर रात्रि के समय पत्तियों के रंध्रों से वाष्पन की क्रिया होती है। इस वाष्पन की प्रक्रिया को बच्चों हम ट्रांसपीरेशन भी कहते हैं। और इस वाष्पन की प्रक्रिया के कारण जाइलम जो एक प्रकार की नलिकाएं होती हैं में दाब कम हो जाता है और इस कम दाब के कारण एक बल उत्पन्न होता है जिसमें संतुलन बनाए रखने हेतु जड़ों में अवशोषित जल जाइलम के ऊपर चढ़ने लगता है तथा पेड़ों के विभिन्न भागों तक पहुंचता है। जाइलम टिश्यू में जल का परिवहन एक ही ओर होता है, अर्थात जाइलम टिश्यू के द्वारा जल को जड़ से पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है। पादपों में भोजन तथा दूसरे जंतुओं का स्थानांतरण। तो पेड़ तथा पौधों में प्रकाश संश्लेषण से बनाए गए भोजन से प्राप्त पोषक तत्वों का परिवहन फ्लोएम नामक ऊतक के द्वारा होता है और भोजन से प्राप्त पोषक तत्वों के परिवहन स्थानांतरण कहलाता है। और इन पोषक तत्वों का स्थानांतरण विशेष रूप से जल के भंडारण अंग, अंगों, फलों, बीजों तथा वृद्धि वाले अंगों में भी होता है। ठीक है, तो फ्लोएम का मतलब फूड को पहुंचाने का काम करता है। फ्लोएम द्वारा स्थानांतरण आवश्यकता अनुसार दोनों दिशाओं में होता है, अर्थात नीचे से ऊपर तथा ऊपर से नीचे। उदाहरण के लिए बसंत में जड़ तथा तने के ऊतकों में भंडारित शर्करा का भी स्थानांतरण कलिकाओं में होता है, जिसे वृद्धि के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब है अंतिम टॉपिक इसका उत्सर्जन। तो बच्चों जैव प्रक्रम जिसमें जीव द्वारा उपापचयी क्रियाओं में जनित हाइड्रोजन युक्त हानिकारक वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन किया जाता है, यह प्रक्रिया बच्चों उत्सर्जन कहलाता है। बहुत सारे, बहुत से एक कोशिकीय जीव इन अपशिष्टों को शरीर की सतह से जल में विसरित कर देते हैं, जबकि जटिल बहुकोशिकीय जीव इस कार्य को पूरा करने के लिए विशिष्ट अंगों का भी उपयोग करते हैं। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे मानव में उत्सर्जन। तो मानव का उत्सर्जन तंत्र एक जोड़ा वृक्क, जिसको आप किडनी कहते हैं, होता है। ठीक है, एक यूरिन, यूरिन का वे रास्ता होता है, ठीक है, जिसके सहारे जो है ये जितने भी हमारे शरीर में जो वेस्ट मटेरियल है वाटर के रूप में, ठीक है ना, वो उनका जो है उत्सर्जन इसी मार्ग के द्वारा होता है। ठीक है, वृक्क उदर में रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर स्थित होते हैं और उपापचयी क्रियाओं में बना हुआ हाइड्रोजन युक्त हानिकारक पदार्थ रुधिर के साथ मिलकर वृक्क में पहुंचता है, जहां यह निस्यंदित होकर यूरिन के रूप में, ठीक है ना, उस रास्ते से होकर बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, अब प्रश्न उठता है कि यूरिन का तैयारी प्रिपरेशन कैसे होता है हमारे शरीर में। तो बच्चों यूरिन ब्लड में से वर्ज्य पदार्थों को छानकर बाहर करने के लिए बाहर करने से बनता है, ठीक है। रुधिर में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़े में अलग होकर श्वास द्वारा बाहर निकल जाता है, जबकि नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ जो होते हैं जैसे यूरिया या यूरिक एसिड इत्यादि वृक्क में रुधिर से अलग किया जाता है। और वृक्क में बेसिक फिल्ट्रेशन यूनिट अत्यंत पतली दीवार वाली रुधिर कैपिलरी का गुच्छा होता है और वृक्क में प्रत्येक केशिका गुच्छ एक नलिका के कप के आकार के सिरे के अंदर होता है और यह नलिका छने हुए यूरिन को एकत्र करती है। और प्रत्येक किडनी में एक ऐसे अनेक ऐसे अनेक फिल्ट्रेशन यूनिट होते हैं जिन्हें वृक्काणु कहा जाता है, जो आपस में निकटता से ही क्या होते हैं, पैक रहते हैं। और प्रारंभिक छनन की प्रक्रिया में कुछ पदार्थ जैसे ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, लवण तथा प्रचुर मात्रा में जल भी रह जाते हैं। जैसे जैसे यूरिन इस नलिका में प्रवाहित होता है, इन पदार्थों का चयनित पुनर्शोषण हो जाता है और जल की मात्रा पुनर्शोषण शरीर में उपलब्ध अतिरिक्त जल की मात्रा पर तथा कितना विलय वर्ज्य उत्सर्जित करना है इस पर भी निर्भर करता है, ठीक है। प्रत्येक वृक्क में बनने वाले यूरिन एक लंबी नलिका और उसके जो रास्ते हैं में प्रवेश करता है और यह वाहिनी वृक्क को मूत्राशय से जोड़ती है और यह मूत्राशय में मूत्र भंडारित रहता है, जबकि फैले हुए मूत्राशय का दाब मूत्र मार्ग के द्वारा उसे बाहर ना कर दे इसके लिए बना होता है, ठीक है। और मूत्राशय पेशीय होता है, जिसके कारण यह तंत्रिका नियंत्रण में रहता है। तंत्रिका नियंत्रण में होने के कारण मानव प्राय इसी को नियंत्रित कर लेते हैं, ठीक है। फिर है वृक्क, कृत्रिम वृक्क, जिसको हम लोग आर्टिफिशियल किडनी कहते हैं। बच्चों जब किसी व्यक्ति के शरीर के अंदर किडनी खराब हो जाता है तो उसको हेमोडायलिसिस कराया जाता है। कहने का मतलब हेमोडायलिसिस एक प्रकार का आर्टिफिशियल किडनी की तरह काम करता है। तो जीवित रहने के लिए किडनी एक अति आवश्यक जैव अंग है, जो परंतु कई कारण यथा संक्रमण, चोट आदि की वजह से किडनी की कार्यशीलता को कम हो जाती है या किडनी खराब हो जाती है। इस स्थिति में शरीर में विषैले पदार्थ किडनी द्वारा क्षणित नहीं होते हैं, ठीक है, और शरीर में जमा होने लगते हैं और इस स्थिति में हमारी मृत्यु तक हो सकती है। किडनी के अपक्रिय होने की स्थिति में कृत्रिम किडनी का उपयोग कर शरीर से वर्ज्य हानिकारक पदार्थों को बाहर निकाला जाता है और कृत्रिम वृक्क द्वारा शरीर के रुधिर से विषैले पदार्थ को बाहर निकालने की प्रक्रिया को ही बच्चों हम लोग डायलिसिस या हीमोडायलिसिस कहते हैं। कृत्रिम वृक्क में बहुत सी अर्धपारगम्य अस्तर नलिकाएँ होती है जिनमें शरीर से रुधिर को प्रवाहित किया जाता है और रुधिर में वर्तमान विषैले पदार्थ विसरण की प्रक्रिया द्वारा अर्धपारगम्य नालिकाओं से अपोहन द्रव में मिश्रित हो जाते हैं। उसके पश्चात शुद्ध रक्त को शरीर में वापस भेज दिया जाता है। परंतु कृत्रिम वृक्क में प्राकृतिक वृक्क की तरह कोई भी पुनर् पुनर्अवशोषण नहीं होता है। प्राय एक स्वस्थ वयस्क में प्रतिदिन 180 लीटर आरंभिक निस्यंद वृक्क में होता है। यद्यपि एक दिन में उत्सर्जित की आयतन वास्तव में एक या दो लीटर होती है, क्योंकि शेष निस्यंद वृक्क नलिकाओं में पुनः अवशोषित हो जाती है। ठीक है, अब है पादपों में उत्सर्जन। तो पादपों में उत्सर्जन जंतुओं से बिल्कुल भिन्न तरह से होता है। प्रकाश संश्लेषण के क्रम में उत्पन्न ऑक्सीजन, जो कि पौधों के लिए एक प्रकार का अवशिष्ट उत्पाद होता है, को पत्तियों के रंध्र द्वारा हवा में छोड़ दिया जाता है और पौधे में वर्तमान अतिरिक्त जल वाष्पोत्सर्जन के द्वारा बाहर निकाला जाता है। और पादपों में बहुत सारे अवशिष्ट पदार्थ पौधों से गिरने वाली पत्तियों, रेजिन, गोंद आदि के रूप में भी तथा कुछ अवशिष्ट पदार्थ आसपास की मिट्टी में भी उत्सर्जित हो जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग का ये चैप्टर का एक रिवीजन था। ठीक है, इसमें मैंने बस आपका जो पूरे चैप्टर का रिवाइज हुआ वो मैंने कराया। ठीक है, अब इसके बाद जो है हम लोग एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे। Okay okay, thank you for watching.